हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे फाइव Small Business Ideas के बारे में, जिनको आप लो इन्वेस्टमेंट से घर से भी बैठ के शुरू कर सकते हैं। मेरे वीडियो पे कई बार कमेंट्स आ चुके हैं कि मैम हमें ऐसा बिजनेस आइडियाज़ बताइए जिनको हम जीरो इन्वेस्टमेंट से शुरू कर सकें, यानी बिना पैसा लगाए बिजनेस शुरू कर सकें। तो मैंने इस वीडियो के अंदर दो तीन बिजनेस आइडियाज़ ऐसे बताए हैं जिनको आप बिना पैसा लगाए भी शुरू कर सकते हैं। ये कौन से बिजनेस आइडियाज़ हैं, तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा अंत तक देखना पड़ेगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं। पहला बिजनेस आइडिया है 99 स्टोर। 99 स्टोर इंडिया के बाहर पहले अदर कंट्रीज़ में, फॉरेन कंट्रीज़ में बहुत फेमस बिजनेस है, लोग इसको बहुत पसंद करते हैं। लेकिन आज कुछ सालों से इंडिया में भी ये बिजनेस बहुत चल रहा है। क्यों? क्योंकि लोग सस्ती चीज़ लेना ज़्यादा पसंद करते हैं और एक जगह ही अगर आपको सारी चीज़ें इजीली अवेलेबल हो रही है, वो भी एकदम सस्ते दामों में, तो लोग वहाँ जाना पसंद करते हैं। और 99 रुपीज़ में अगर मिल रहा है तो लोग देखना चाहेंगे कि क्या मिल रहा है। तो अगर आप ये बिज़नेस कर रहे हैं तो बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल बिजनेस है। इस बिज़नेस को आप बीस हज़ार से लेके लाख दो लाख तक भी शुरू कर सकते हैं। अगर इस बिज़नेस को आप घर से भी शुरू कर सकते हैं। घर से मेरा कहने का मतलब है, अगर आप कुछ सामान बीस हज़ार का अगर आप प्रोडक्ट्स लाते हैं अलग-अलग तरीके के, जैसे किचन का कुछ सामान लिया है, कॉस्मेटिक्स का सामान लेके आ गए, होम डेकोरेशंस का सामान लेके आ गए, ऐसे करके अगर आप घर पे भी ये बिज़नेस करते हैं तो अच्छा प्रॉफिट रहता है। अगर आप चाहते हैं कि आप बड़ा मॉल या शोरूम खोल के इस बिज़नेस को करना चाहते हैं तो इसके अंदर कम से कम आपको एक से दो लाख तक का इन्वेस्टमेंट करना होता है। आप इसको छोटी कोई दुकान पे, दुकान किराए पे लेके भी ये बिज़नेस कर सकते हैं। अगर आप 99 स्टोर खोल रहे हैं तो आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके एरिया के अंदर प्रोडक्ट कौन से ज़्यादा चल रहे हैं, किसकी ज़्यादा डिमांड रहती है, वो ही प्रोडक्ट अगर आप अपने 99 स्टोर में रखते हैं तो आपको अच्छा प्रॉफिट मार्जिन रहता है। दूसरा बिजनेस आइडिया है ई कॉमर्स का। ई कॉमर्स का मेरा मतलब है, इसमें आपको आज के टाइम में ऑनलाइन का ज़माना है तो ऑनलाइन सब चीज़ लोग परचेस करते हैं, हर चीज़ ऑनलाइन ही परचेस करना पसंद करते हैं। और जैसे कि ये बीमारी चल रही है कोरोना वायरस, तो लोग इससे सोशल डिस्टेंस के कारण हर चीज़ ऑनलाइन ही मंगवा रहे हैं। तो ई कॉमर्स के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो मैन्युफैक्चरिंग वाले होते हैं उनसे आपको प्रोडक्ट लेना होगा, उन प्रोडक्ट को आपको आपके घर पे लाना होगा। और फिर जो ई कॉमर्स की जैसे ये साइट्स होती है, अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट, मंत्रा, इन पे आपको अपना सेलर के रूप में एक रजिस्ट्रेशन करना होगा और आपको आपके प्रोडक्ट्स की इमेजेस डालनी होगी। अगर आपके कस्टमर आपको प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आपको उनकी जो भी उस साइट का वो सर्विसमैन होगा वो आपके घर पे आके वो प्रोडक्ट लेके जाएगा और आपके कस्टमर को वो देगा और आपका जो मार्जिन होगा वो आपको मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं, मैंने जैसे बोला कि इसको आप, ये तो हो गया इन्वेस्टमेंट की बात। अगर आप इसको बिना इन्वेस्टमेंट के करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, जैसे अमेज़न, फ्लिपकार्ट, मीशो जैसे ऐप होते हैं, ये क्या करते हैं, ये इंडिया के रीसेलर ऐप है। इस पे अगर आप अपना इनके जो प्रोडक्ट होते हैं आप अपना मार्जिन ऐड करके कस्टमर को दे सकते हैं और कस्टमर को पता भी नहीं चलता कि ये चीज़ कहाँ से आई, क्योंकि उनको सर्विस के बारे में नहीं बताया जाता है। तो ये हो गया इसका विदाउट इन्वेस्टमेंट। तो इस बिज़नेस को आप दोनों तरीके से कर सकते हैं। तीसरा बिजनेस आइडिया है गारमेंट्स का बिजनेस। जैसा कि फ्रेंड्स आप सबको पता होगा कि कपड़ों की ज़रूरत हर इंसान को होती है और हर इंसान कपड़ा खरीदता ही है। तो ऑनलाइन ज़्यादा लोग आजकल खरीदने लगे हैं, तो आप गारमेंट्स का बिजनेस कर सकते हैं। आप माल को घर पे लाके बेच सकते हैं। अगर इसके अंदर आप जेंट्स गारमेंट्स का, लेडीज़ गारमेंट्स या किड्स गारमेंट्स का बिजनेस भी कर सकते हैं। इसके अंदर ये कैटेगरीज डिवाइस है। अगर आप तीनों का भी थोड़ा-थोड़ा माल रख के ये बिजनेस करते हैं तो अच्छा प्रॉफिट रहता है। नेक्स्ट है आपका मसाले का बिजनेस। मसाले का बिजनेस आप अच्छा खासा प्रॉफिट मार्जिन देने वाला है। इसे आप घर से भी शुरू कर सकते हैं। आपको सिर्फ मसाले की मशीन लानी होगी और रॉ मटेरियल जैसे अगर हल्दी, मिर्च, धनिया, इनको साबुत ला के ये आपको घर पे ही पीस के आपका खुद का ब्रांड नेम बना के इसको मार्केट में बेच सकते हैं। जैसे कि आपने अभी जो भी मसाले की बड़ी-बड़ी कंपनियां, एम डी एच हो गई, बाबा रामदेव मसाला हो गया, ये शुरुआत उन्होंने ऐसे ही की थी, छोटे रूप से शुरुआत करी थी और आज एक बहुत फेमस ब्रांड के रूप में ये मसाले बिक रहे हैं। तो आप अपना खुद का पर्टिकुलर एक ब्रांड नेम बना के भी मसाले का बिजनेस कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है मेल सर्विस यानी टिफिन सर्विस सेंटर। लोग घर से बाहर रहते हैं ऑफिस और में, या जो स्टूडेंट्स होते हैं वो घर से बाहर रह के स्टडी करते हैं, तो उनको घर का खाना खाना ज़्यादा पसंद आता है। तो इसके लिए वो क्या करते हैं, टिफ़िन की उनको रिक्वायरमेंट होती है। अगर आप घरेलू महिलाएं हैं, आपको खाना बनाना अच्छा आता है तो आप टिफ़िन सेंटर भी खोल सकते हैं। अगर आप इसका ऐड करना चाहते हैं तो आप अपनी ऑनलाइन वेबसाइट बनाइए, इंस्टाग्राम पे पेज बनाइए या फिर फेसबुक पे पेज बनाइए। इस पे भी आप अपना सोशल नेटवर्किंग साइट पे भी आप अपना ऐड कर सकते हैं और इस बिज़नेस को बढ़ा सकते हैं। तो ये पांच Small Business Ideas थे, इनको आप एकदम जीरो इन्वेस्टमेंट और लो इन्वेस्टमेंट से शुरू कर सकते हैं और घर से शुरू कर सकते हैं और ये बिज़नेस अच्छा प्रॉफिट देने वाला है। ये टिफ़िन सर्विस सेंटर कैसे शुरू करते हैं, क्या-क्या होता है, इसका मैंने एक पूरा कंप्लीट मेरे चैनल पे वीडियो बना रखा है, तो आप मेरे इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। अगर और भी कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स।